नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आपकी आराम दायक हृदय दरकम होती है और आपका हृदय अधिक कुशलता से रक्त पंप करता है। मानस्पेशियों की ताकत और सहन शक्ति नियमित साइकिलिंग विभिन्न मानस्पेशी समूहों को सनलगन करती है। विशेश रूप से निचले शरीर में। आप अपने क्वाद्रिसेप्स, हेंस्ट्रिंग्स, ग्लूट्स और काफ्स की ताकत और सहन शक्ति में महत्वपूर्ण सुधार देखेंगे। इसके अलावा साइकिलिंग आपके कोर मानस्पेशियों को टोन करने में मदद कर सकती है, जो स्थिर्ता और संतुलन प्रदान करती है। साइकिलिंग कैलोरी बर्न करने और वजन प्रबंधन का एक शांदार तरीका है। आपकी तीवरता और अवधी के आधार पर आप प्रती घंटे 400-1000 कैलोरी तक बर्न कर सकते हैं। एक संतुलित आहार के साथ मिलकर रोजाना साइकिलिंग करने से आप एक स्वस्थ वजन प्राप्त कर सकते हैं और उसे बनाए रख सकते हैं। उच्छ प्रभाव वाले व्यायामों के विप्रीद साइकिलिंग आपके जोडों पर सौम्य हैं जिससे यह सभी उम्र के लोगों के लिए उप्युक्ष है। विशेश रूप से कूल हों, घुटनों और टकनों में। यह कम प्रभाव वाली प्रकृती जोडों की चोटों और गठिया के जोखिम को कम करने में मदद करती है। और लडने में अधिक प्रभावी होते हैं। साइकिलिंग सिर्फ आपके शरीर के लिए ही नहीं, बलकि आपके दिमाग के लिए भी बहुत फायदे मंग है। नियमित शारीरी गतिविधी एंडोर्फिन रिलीज करती है, जिससे आपका मूड बहतर होता है और तनाव और चिंता कम होती है। कई लोगों को लगता है कि साइकिल चलाने से उनका मन साफ होता है और उन्हें स्वतंत्रता और विश्राम का अहसास होता है। दिमागी तॉर पर साइकिलिंग के कई फायदे हैं। नियमित साइकलिंग से मस्तिश्क में रक्त का प्रवाह बढ़ता है, जिससे याददाश्ट, ध्यान और समस्या समाधान कौशल जैसी संग्यानात्मक कारियों में सुधार होता है। जैसे कि सही फिटिंग वाला हेलमेट और अपनी साइकलिंग की नियमित रूप से रख रखाव करें। अगर आप साइकलिंग में नए हैं तो धीरे धीरे शुरू करें और धीरे धीरे अपनी तीवरता बढ़ाएं ताकि ओवर्यूज चोटों से बचा जा सके। हमेशा और ट्रैफिक और सड़क की स्थितियों के बारे में सावधान रहें।